C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरपस्तुत है कक्षा 5 की पाठ्ट्य पुस्तक हमारे आसपास का पहला पाठ कैसे पहचाना चीटी ने दोस्त को प्रिष्ट एक क्या तुम्हारे साथ कभी ऐसा हुआ है? तुम स्कूल के मैदान में बैठे खाना खा रहे हो और चील आकर फुर्ती से तुम्हारी रोटी ले गई तुम एक सुवए हुए कुत्ते के पास से गुजरे और जट से उसके कान खड़े हो गई खाते समय तुमसे कुछ मीठा जमीन पर गिर गया और कुछ ही पल में वहाँ छीटियों का जुन्ड इकठा हो गया क्यों होता है ऐसा? सोच कर बताओ जानवरों में भी देखने, सुनने, सुंगने और महसूस करने की शक्ती होती है कोई जानवर मीलों दूर से शिकार को देख सकता है कोई हलकी से हलकी आहट को भी सुन लेता है कोई जानवर अपने साथी को सुंग कर ढूंड लेता है है ना जानवरों की भी अजीब दुनिया? प्रेश्ट दो कैसे पहचाना साथी को? एक चीटी अपने रास्ते चली जा रही थी अचानक अपने सामने दूसरी टोली की चीटियों को देख कर वह जट से अपने बिल की तरफ वापस दोड़ी आई बिल के बाहर पहरा दे रही चीटी ने उसे पहचान लिया और बिल में गुसने दिया सोचो और बताओ इस चीटी को कैसे पता चला कि सामने वाली चीटियां दूसरी टोली की है पहरे दार चीटी ने इस चीटी को कैसे पहचाना? करके देखो और लिखो चीनी के कुछ दाने, गुड या कोई मीठी चीज जमीन पर रखो अब इंतिजार करो चीटियों के आने का अब देखो चीटी कितनी देर में आई? क्या सबसे पहले एक चीटी आई? या सारा जुंड इकठा आया? चीटियां खाने की चीज का क्या करती है? वे उस जगह से कहां जाती है? क्या वे एक दूसरे के पीछे कतार में चलती है? प्रिष्ट तीन अब ध्यान से बिना किसी चीटी को नुकसान पहुचाए उस कतार के बीच में पैंसल से कुछ देर चीटियों का रास्ता रुको देखो अब चीटियां कैसे चलती है? बहुत साल पहले एक वैज्ञानिक ने इसी तरह के कई प्रयोग किये थे वे इस नतीजे पर पहुचे कि चीटियां चलते समय जमीन पर कुछ ऐसा चोड़ती हैं जिसे सूंग कर पीछे आने वाली चीटियों को रास्ता मिल जाता है क्या अब बता सकते हो? जब तुमने पैंसिल से चीटियों का रास्ता रोका तब उनके ऐसे वेवहार का क्या कारण था? कुछ नरकीडे मकौडे अपनी मादा कीडे की गंध से उसकी पहचान कर लेते हैं क्या तुम कभी मच्छरों से परेशान हुए हो? सोचो उन्हें कैसे पता चलता होगा कि तुम कहा हो? मच्छर तुम्हारे शरीर की गंध खास कर पैरों के तलवे की और तुम्हारे शरीर की गर्मी से तुम्हें डूंड लेता है क्या तुमने कभी किसी कुट्टे को इधर उधर कुछ सूंगते हुए देखा है? सोचो कुट्टा क्या-क्य सूंगता होगा? सडकों पर कुट्टों की भी अपनी जगा बटी होती है एक कुट्टा दूसरे कुट्टे के मल मूत्र की गंध से जान लेता है कि उसके इलाके में बाहर का कुट्टा आया था यहां एक रेशम की कीड़े का चित्र बना है वह कहता है मैं रेशम का कीड़ा हूँ मैं अपनी मादा को उसकी गंध से कई किलो मीटर दूर से ही पहचान लेता हूँ हम कुट्टों के सूंगने की शक्ती का इस्तेमाल कहां कहां करते हैं किन-किन मौकों पर तुम्हारी सूंगने की शक्ती तुम्हारे काम आती है सूची बनाओ उदाहरण के लिए खाने की गंध से उसके खराब होने का पता चलना किसी चीज के जलने का पता चलना तुम बिना देखे किन जानवरों को उनकी गंध से पहचान सकते हो उनके नाम लिखो किन ही पाँच ऐसी चीजों के नाम लिखो जिनकी गंध तुम्हें अच्छी लगती है और किनी पाँच ऐसी चीजों के नाम भी लिखो, जिनकी गंद तुम्हें अच्छी नहीं लगते क्या तुम्हारे सभी साथियों के उत्तर एक से हैं? प्रेश्ट पाँच चर्चा करो, क्या तुम्हें अपने घर के लोगों के कपड़ों से गंद आती है? किसके? कभी किसी भीड से भरी जगह, जैसे मेले में, बस में, टेन आदी में, तुम्हें गंद का एहसास हुआ है? बताओ कैसा लगा? ऐसा क्यों? आज रिजनी को जरूरी काम से कहीं जाना पड़ा अपने छे माइने के बेटे दीपक को वह अपनी बहन सुशीला के पास छोड़ गई सुशीला की अपनी बेटी भी इतनी ही छोटी है मजे की बात यह हुई कि दोनों बच्चों ने एक साथ पौटी यानि लेटरिन कर दी अपनी बेटी की पौटी दोने के बाद जह वह दीपक की पौटी साफ करने लगी तो फटा-फट अपने मूँ नाख को दुपटे से ढग लिया सोचो और चर्चा करो सुशीला ने अपनी बेटी की पौटी साफ करते समय तो मूँ नहीं ढखा लेकिन दीपक की पौटी साफ करते समय उसने मूँ ढख लिया ऐसा क्यों? जब तुम कूडे के धेर के पास से गुजरते हो वहां की गंद तुमें कैसी लगती है? उस बच्चे के बारे में सोचो जो दिन में कई घंटे इसी कच्रे के धेर में से चीजें बीनता है क्या गंद का अच्छा या बुरा होना सभी के लिए एक जैसा ही होता है? या इस पर हमारी सोच का भी असर पड़ता है? प्रिष्ट 6 कैसे दिखा? किसी ऐसे पक्षी का नाम लिखो जिसकी आँखें सामने की तरफ होती है ऐसे कुछ पक्षियों के नाम लिखो जिनकी आँखें सिर के दोनों तरफ होती है इन पक्षियों की आँखों का आकार उनके सिर की तुलना में कैसा होता है? ज्यादतर पक्षियों की आखें उनके सिर के दोनों तरफ होती हैं पक्षी एक ही समय में दो अलग-अलग चीजों पर नजर डाल लेते हैं जब ये बिल्कुल सामने देखते हैं तब इनकी दोनों आखें एक ही चीज पर होती है तुमने देखा होगा कई पक्षी अपनी गर्दन बहुत ज्यादा हिलाते हैं जानते हो क्यों? ज्यादतर पक्षियों की आँखों की पुतली गूम नहीं सकते वे अपनी गर्दन घुमा कर ही आसपास देखते हैं तुम भी अलग-अलग तरीकों से देखो तुम अपनी दाईं आँख बंद करो या हाथ से ढखो इसी समय तुम्हारा साथी तुम्हारे बिल्कुल दाईं तरफ थोड़ी दूर खड़ा होकर कुछ एक्षन करे क्या तुम बिना गर्दन घुमाए अपने साथी के एक्षन को देख पाते हो? अब दोनों आँखें खोल कर बिना गर्दन घुमाए दाईं तरफ खड़े साथी के एक्षन को देखो दोनों तरीकों से देखने पर क्या अंतर पाया? प्रिष्ट साथ अब गेंद या छोटा सिक्का उचाल कर पकड़ने का खेल खेलो एक बार दोनों आँखें खोल कर और एक बार एक आँख बंद करके किस स्थिती में उसे पकड़ना आसान लगा? सोचो अगर पक्षियों की तरह तुम्हारी आँखें तुम्हारे कान की जगा होती तो कैसा होता? तुम ऐसे क्या-क्या काम कर पाते जो अभी नहीं कर पाते हो? चील, बाज और गिद्ध जैसे पक्षी हमसे चार गुना ज्यादा दूर से देख पाते हैं जो चीज हमें दो मीटर की दूरी से दिखाई पड़ती है वही चीज ये पक्षी आठ मीटर की दूरी से देख लेते हैं क्या तुम सोच सकते हो जमीन पर पड़ी हुई एक रोटी किसी चील को कितनी दूर से दिखाई दे जाती होगी मज़ेदार बात और जैसे हमें इतने सारे रंग दिखाई देते हैं उतने रंग जानवरों को दिखाई नहीं देते देखो इन जानवरों को ये चितर कैसे दिखाई देंगे जैसे जिस चितर में हमें गुलाबी, लाल, हलका हरा, गेहरा हरा, पीला, काला ये रंग दिखाई पड़ते हैं चिडिया को भी ये रंग दिखाई देते हैं और कुट्टे को केवल हरा और पीला और चूहे को तो कोई रंग ही दिखाई नहीं देता उसे तो बस काला और सफेद दिखता है आम तोर पर माना जाता है कि दिन में जागने वाले जानवर कुछ रंग देख पाते हैं रात में जागने वाले जानवर हर चीज को सफेद और काली ही देखते हैं। तुमने कक्षा चार में पढ़ा था, हमें पक्षियों के कान दिखाई नहीं देते। उनके बाहरी कान छोटे-छोटे छेद जैसे होते हैं, जो उनके पंखों से ढके रहते हैं। लिखो, दस जानवरों के नाम लिखो, जिनके कान दिखते हैं। कुछ जानवरों के नाम लिखो, जिनके बाहरी कान हमारे बाहरी कानों से बड़े होते हैं। सोचो, तुम्हें क्या लगता है? क्या जानवरों के कान के आकार और उनके सुनने की शक्ती में कुछ संबंध होता है? करके देखो, स्कूल में कोई शांत जगा ढूंडो, वहां एक बच्चा बाकी बच्चों से थोड़ी दूर खड़ा होकर धीरे से कुछ बोले, बाकी बच्चे उसे ध्यान से सुने, वही बच्चा फिर से उतनी ही धीरे बोले, और बाकी बच्चे अपने कानों के पीछे हाथ रख कर सुने, किस बार आवाज ज्यादा साफ सुनाई दी, अपने साथियों से भी पता करो, तुम अपने कानों पर हाथ रख कर कुछ बोलो, अपनी ही आवाज सुनाई देती है ना, प्रेश्ट नौ, एक बार डेस्क को बजाओ, कैसी आवाज आती है, अब जैसे चित्र म दिखाया गया है, वैसे ही डेस्क पर कान लगाओ, एक बार फिर अपने हाथ से डेस्क बजाओ, कैसी आवाज आती है, क्या दोनों आवाजों में कुछ अंतर है, साप भी कुछ ऐसे ही सुन पाता है, उसके बाहरी कान नहीं होते, जमीन पर हुए कमपन को ही वह सुन पाता ह आवाजें अलग-अलग उड़कर आने वाले दुश्मन के लिए एक तरह की आवाज और जमीन पर चलकर आने वाले के लिए दूसरी तरह की आवाज मचलियां, खतरे की चेतावनी एक दूसरे को बिजली तरंगों से देती हैं कुछ जानवर, तूफान या भूकंप आने से कुछ समय पहले अजीब हरकत ही करने लगते हैं जो लोग जंगल में रहते हैं और जानवरों के इस विवहार को समझते हैं, वे जान लेते हैं कि भूकंप आने वाला है या कुछ अनुहोनी होने वाली है सन 2004 दिसंबर में आये सुनामी से कुछ समय पहले जानवरों के अजीब विवहार और उनके द्वारा दी गई चितावनी भरी आवाजों को अंडमान की एक खास आदिवासी जाती समझ गई उन्होंने वे इलाका खाली कर दिया इस प्रकार इस जाती के लोग सुनामी के कहर से अपनी जान बचा पाए प्रिष्ट 10 डॉल्फिन भी अलग-अलग तरह की आवाजे निकालती है और एक दूसरे से बात करती है वे ज्यानिकों का यह मानना है कि कई जानवरों की अपनी पूरी भाषा है लिखो क्या तुम कुछ जानवरों की आवाजें समझ सकते हो किस किस की क्या कुछ जानवर तुमारी भाषा भी समझ सकते हैं कौन-कौन से आओ खेलें एक मज़िदार खेल जिस तरह पक्षी हर अलग बात के लिए अलग-अलग आवाजे निकालते हैं उसी तरह तुम भी अलग-अलग बातों के लिए आवाजों की भाशा बना लो ध्यान रहे, बोलना नहीं है, केवल आवाजे निकालनी है और साथियों को अपनी बात समझानी है किन बातों के लिए चेतावनी संदेश भेजना चाहोगे जैसे कक्षा में टीचर के आने पर कितना सोएं बहुत से जानवर किसी खास मौसम में लंबी गहरी नीद में चल जाते हैं लंबी भी इतनी कि कई महिनों तक फिर दिखाई ही नहीं देते क्या तुमने कभी ध्यान दिया है कि सर्दियों के दिनों में अचानक ही छिप कलियां कहां गुमो जाती हैं सोचो वे ऐसा क्यों करती होंगी प्रेश्ट ग्यारह ये भालू जैसे दिखते हैं पर भालू नहीं है ये दिन के करीब 17 घंटे पेड़ों से उल्टे सिर लटका कर मस्ती से सोते हैं ये जिस पेड़ पर रहते हैं उसी के पत्ते खा कर पलते हैं इसलिए इन्हें कहीं और जाने की जरूरत ही नहीं पड़ती जब ये अपने पेड़ के सारे पत्ते खा लेते हैं तभी वे पास के पेड़ पर जाते हैं लगबग 40 वर्ष के अपने पूरे जीवन में ये मुश्किल से 8 पेड़ों पर गूमने की तगलीफ उठाते हैं ये सबता हमें एक बार ही शौच करने के लिए पेड़ से नीचे उतरते हैं 24 गंटों में से स्लॉथ केवल 6 गंटे जाकता है और 18 गंटे सूता है घड़ी बना कर इन जानवरों का सोने और जागने का समय दिखाओ छिपकली, गाए, अजगर, जिराफ और बिल्ली अपने आसपास किसी जानवर को देख कर क्या तुम्हारे मन में कुछ प्रश्न उठते हैं कौन से कोई 10 प्रश्न बनाओ और लिखो प्रिष्ट बारह यहाँ पर बाग का एक चित्र दिया गया है बाग अंधेरे में हम से 6 गुना बेहितर देख सकता है बाग की मुचें हवा में हुए कमपन को भाप लेती हैं और उसे शिकार की बिल्कुल सई स्थिती का पता चल जाता है इससे उन्हें अंधेरे में रास्ता ढूनने में भी मदद मिलती है बाग अपने इलाके में मूत्र करके अपनी गंद छोड़ते जाते हैं यह इलाका कई मिलो मीटर बड़ा हो सकता है एक बाग किसी दूसरे बाग के मूत्र की गंद को जट से पहचान लेता है फिर उस इलाके में घुसना है या नहीं यह तो उस बाग की मरजी बाग मौके के अनुसार अपनी आवाज बदलता रहता है घुसे में अलग आवाज और बागिन को बुलाना हो तो अलग आवाज कभी करहाना हो तो कभी गुर्राना बाग का गुर्राना तीन किलो मीटर दूर तक सुना जा सकता है बाग हवा से पत्तों के हिलने और शिकार के जाड़ियों में हिलने से हुई आवाज में अंतर को भाप लेता है बाग के दोनुकान बाहर की आवास इकठा करने के लिए अलग-अलग दिशाओं में बहुत ज्यादा घूम भी जाते हैं बाग इतना सतर्क जानवर है लेकिन इस सब के बावजूद आज वह खत्रे में है सोचो, जंगल के बाग को किन चीजों से खत्रा होगा? क्या हम भी जानवर के लिए खत्रा बन रहे हैं? कैसे? क्या तुम जानते हो? हाथी को उसके दातों, गैंडे को सींग, शेर, मगरमच और साप को उनकी खाल के लिए मारा जाता है? कस्तूरी हिरन को थोड़ी सी खुश्बू के लिए मारा जाता है? जानवरों को मारने वाले लोगों को शिकारी कहते हैं हमारे देश में बाग और अन्ने कई जानवरों की गिन्ती इतनी कम हो गई है कि इनके लुप्त हो जाने का खत्रा है हमारे देश की सरकार इन्हें बचाने के लिए बहुत से जंगलों को सुरक्षा दे रही है जैसे उत्तरा खंड का जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क और राजिस्थान के भरतपुर जिले में घाना इन जंगलों में जानवरों का शिकार मना है यहां लोग जानवरों या जंगलों को कोई नुकसान नहीं पहँचा सकते पता करो भारत में जानवरों की सुरक्षा के लिए ऐसे नेशनल पार्क और कहां कहां है इनके बारे में जानकारे इकठी करके रिपोर्ट तैयार करो हम क्या समझे क्या तुमने कभी ध्यान दिया है बहुत से गायक गाईकाएं गाते समय अपने कान पर हाथ रखते हैं वे ऐसा क्यों करते होंगे कुछ उधारन दे कर समझाओ जिससे हमें पता चलता है कि जानवरों की देखने, सुनने, सूंगने और महसूस करने की शक्ती बहुत तेज होती है प्रिष्ट चौधा आओ बनाएं कागज का कुट्टा सामान, थोड़ा मोटा कागज, पैंसिल और कैंची यहाँ पर एक चित्र दिया गया है अध्यापिका किसायता से कुट्टा बनाना सीखें कैसे पहचाना चीटी ने दोस्त को अभी आप सुन रहे थे कक्षा पाँच की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का पहला पाठ प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत